Dear students, so here our next topic is round off the following numbers to the nearest thousand. Last हमने जो क्वेश्चन सॉल्व किए थे उसमें हमने नियरेस्ट टेन फिर नियरेस्ट हंड्रेड में राउंड ऑफ किया। अब हम जो है हमारे पास नंबर जो दिए गए हैं उनको हम कहाँ राउंड ऑफ करेंगे, नियरेस्ट थाउजेंड में। तो हमारे पास जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी सेम हमारा वही क्राइटेरिया रहेगा कि अगर वन ज़ीरो टू फोर कोई भी डिजिट है तो it means वो उसके लास्ट जो नियरेस्ट नंबर है उसमें कन्वर्ट होगा। अदरवाइज़ अगर आपका फाइव टू नाइन कोई भी डिजिट है तो वो कहाँ कन्वर्ट होगा, नेक्स्ट जो उसका नियरेस्ट थाउजेंड होगा उसमें जो है वो कन्वर्ट होगा। So here the first question is question number four, first part is two thousand five hundred. Last जब हमने वंस टेंस वाला किया तो वहाँ पे हम कौन सा डिजिट देख रहे थे कि वो कौन सा है, उसमें हम वंस डिजिट देख रहे थे, थाउज सॉरी हंड्रेड में हम जो है वो टेंस डिजिट देख रहे थे कि वो कौन सा है। अब जब हम थाउजेंड पे पहुँचे तो यहाँ पे हम कौन सा डिजिट देखेंगे, हंड्रेड प्लेस पे जो डिजिट है वो कौन सा है। तो मैंने आपको जो क्राइटेरिया बताया था one two three four five six seven eight nine, तो वन टू फोर क्या था कि अगर इनमें से कोई होगा तो जो उसका लास्ट नियर बाई नंबर है उसमें कन्वर्ट होगा, जबकि फाइव टू नाइन होगा तो उसका जो नेक्स्ट नंबर होगा उसमें जो है वो कन्वर्ट होगा। तो जब हम थाउजेंड में जो है हंड्रेड प्लेस देखते तो यहाँ पे क्या है फाइव, तो it means ये कहाँ पे कन्वर्ट होगा, जो उसका नेक्स्ट नियरेस्ट नंबर है। टू के बाद क्या आएगा थ्री, तो यहाँ आ गया थ्री थाउजेंड। सेम हमने वही किया, हमने देखा कि कौन से ग्रुप में वेरी कर रहा है, वहाँ से हमने जो है इसको नेक्स्ट में जो है वो कन्वर्ट कर दिया। अब जैसे सेकंड हमारे पास है, सेकंड पार्ट है five thousand four hundred forty two. अब यहाँ पे सेम हम सेम हम जो हमारे पास हंड्रेड प्लेस पे डिजिट है वो है फोर, तो it means ये इस वाले ग्रुप में वेरी कर रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा नियरेस्ट थाउजेंड होगा उसमें हम कन्वर्ट करेंगे तो सेम हमारे पास फाइव थाउजेंड जो है वो रह जाए। अगर यहाँ पे फाइव टू नाइन होता तो ये क्या होता सिक्स थाउजेंड, अदरवाइज जब हमारे पास सेम यही नंबर है तो यहाँ पे क्या रहेगा फाइव थाउजेंड। इसके बाद हमारे पास जैसे फोर्थ पार्ट है eighty thousand five hundred forty three, same इसमें हम क्या देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पे क्या है फाइव, तो ये कौन से ग्रुप में वेरी कर रहा है सेकंड में, तो it means इसके नेक्स्ट नंबर में क्या हो जाएगा कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे है eighty thousand five hundred fifty three, तो एटी थाउजेंड तो it means यहाँ पे क्या बन जाएगा ये एटी वन थाउजेंड।
नेक्स्ट हमारे पास जैसे सिक्स्थ पार्ट है five lakh sixty thousand eight hundred forty. Same यहाँ पे हम क्या करेंगे, कौन सा नंबर देखेंगे, हंड्रेड प्लेस पे है एट, इट मीन्स ये सेकंड ग्रुप में वेरी कर रहा है और ये क्या होगा, यहाँ पे जो है ये नेक्स्ट नंबर में जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या है five thousand sorry five lakh sixty thousand, तो इट मीन्स ये क्या बन जाएगा सिक्सटी वन थाउजेंड। तो आई होप आपको जो है वो थाउजेंड में भी समझ में आ गया कि हमने कैसे जो है वो थाउजेंड में जो है वो कन्वर्ट किए। बाकी के पार्ट जो हैं वो आपने सेम एज इट इज़ जैसे हमने ये फोर पार्ट्स जो हैं वो सॉल्व किए, बाकी के पार्ट सेम आपने ऐसे ही सॉल्व करने हैं। अगर आपको फिर भी कोई इसमें आ, कोई भी क्वेरी है इन क्वेश्चंस में तो आप मुझे पूछ लेना एक बार, अदरवाइज़ हम कल से नेक्स्ट जो इसके क्वेश्चंस हैं वो स्टार्ट करेंगे, जैसे एस्टिमेशन में सम डिफरेंस वो स्टार्ट करेंगे। Okay, thank you.